Hello and uh, welcome back again in the current affair series lecture number eight. तो ऑलरेडी हमने इसके सेवन लेक्चर्स अपलोड किए हैं, जिनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, वहाँ से जाके आप उन वीडियोस को चेकआउट कर सकते हो। तो इन वीडियोस की अगर हम बात करेंगे तो हमने 85 से ज़्यादा CURRENT AFFAIRS डिस्कस किए हैं इन वीडियोस में, जो कि रिलेटेड है 2024 से। तो आज के इस वीडियो में हम देखते हैं कि कितने हम CURRENT AFFAIRS कर पाएंगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। So question number one is, uh, recently researchers from which state have developed a method to produce activated carbon from super capacitors from coconut husks, ठीक है। तो क्या पूछा गया है क्वेश्चन में? तो क्वेश्चन में आपसे ये पूछा गया है कि जो रिसर्चर्स थे वो किस स्टेट से बिलोंग करते थे जिन्होंने एक मेथड को डेवलप किया है एक्टिवेटेड कार्बन को प्रोड्यूस करने के लिए, कहाँ से? कोकोनट हस्क से, ठीक है। तो ये जो रिसर्चर्स थे ये थे केरला से। Option number C is the correct answer for this question. और जो ये रिसर्च हुई थी ये हुई थी government women's government college for womens, ठीक है, गवर्नमेंट कॉलेज फॉर वुमेन्स, ठीक है। ये कहाँ पे है? ये है तिरुवनंतपुरम में। क्लियर, ये चीज़ आप याद रखिए। So option number C is the correct answer for this question. So question number two, that is which two states, uh, recently signed an agreement for the implementation of the rupees 72,000 crore Parbati, uh, Kali Sindh Chambal River linking project. तो दो स्टेट्स के दरमियान, uh, जो एग्रीमेंट साइन हुआ है on the Parbati Kali Sindh Chambal river project, यानी ये जो प्रोजेक्ट है इस प्रोजेक्ट के ऊपर क्या हुआ है, दो स्टेट्स के दरमियान साइन एग्रीमेंट साइन हुआ है। क्या साइन हुआ है एग्रीमेंट? देखिए जब भी कोई प्रोजेक्ट बनाया जाता है तो उसके पीछे कुछ ना कुछ मकसद ज़रूर होता है। देखिए जो ये प्रोजेक्ट है, ठीक है, पर्वती काली सिंध चंबल प्रोजेक्ट जो है, तो आपको पता होगा कि जो, अ, राजस्थान और मध्य प्रदेश है, ठीक है, ये जो दो स्टेट्स है इनके जो सीएम्स है यानी जो इनके चीफ मिनिस्टर्स है इनके बीच ये एग्रीमेंट साइन हुआ है। So what was the aim of this project, यानी इस जो ये प्रोजेक्ट है इसका एम क्या है, मकसद क्या है इस क्या प्रोजेक्ट का। जो इस प्रोजेक्ट का एम है वो है कि टू ट्रांसफर सरप्लस वाटर, क्या to transfer surplus water from southern Rajasthan, ठीक है, यानी साउदर्न राजस्थान से सरप्लस वाटर को क्या करना है, ट्रांसफर करना है। लेकिन किस की किस जगह की ओर, कहाँ की ओर, ठीक है, वो है कि साउथ ईस्ट राजस्थान, ठीक है, south east Rajasthan and many parts of many parts of मध्य प्रदेश, ठीक है। यानी ऐसे जगहों पे ये जो पानी है, ये जो प्रोजेक्ट है, इसका जो पानी है, ठीक है, यानी इसका जो पानी है वो ट्रांसफ़र किया जाएगा किन की ओर, ऐसे जगहों पे जहाँ पे हमें स्केर्सिटी ऑफ वाटर देखने को मिलेगी, यानी जहाँ पे किल्लत होगी पानी की, जो मोस्टली कहाँ पे है, जो मोस्टली है साउथ ईस्ट, यानी साउथ ईस्ट राजस्थान, और कुछ जगह है कहाँ पे मध्य प्रदेश में, वहाँ पे क्या होता है, यानी उन जगहों पे इस प्रोजेक्ट का पानी को, प्रोजेक्ट के पानी को ट्रांसफर किया जा सकता है। क्लियर। और इसके अलावा ये जो प्रोजेक्ट है इसका जो एस्टिमेटेड कॉस्ट है वो है 72,000 करोड़। तो देखिए इस प्रोजेक्ट पे जब इतना पैसा खर्च किया जाता है तो कुछ फायदा जरूर होगा। अगर हम इस प्रोजेक्ट की बात करेंगे यानी it will irrigate, ठीक है, यानी it will irrigate 2.8 lakh hectares, ठीक है, यानी 2.8 लाख, अ, 2.8 लाख हेक्टेयर्स, यानी इससे इतने हेक्टेयर्स को ये क्या कर सकता है, इरिगेट कर सकता है। यानी जो कि मोस्टली कहाँ पे जगह है, जितने भी डिस्ट्रिक्ट है कहाँ पे, राजस्थान में, या जैसे कि, अ, चंबल है, मालवा है, जो रीजन है कहाँ पे, मध्य प्रदेश में, उन जगहों पे ये इरिगेश-, इरिगेट कर सकता है वहाँ के लैंड को, ठीक है। तो this is the aim of this project, तभी इस प्रोजेक्ट पे इतने पैसे खर्च किए जाते हैं। Clear. So question number third, that is, uh, recently which country has sent two trains carrying coal to India? यानी किस कंट्री की ओर से दो ट्रेनों को भेजा गया है, ठीक है, इंडिया की ओर, जो जिसमें कोल भरा हुआ था, ठीक है, यानी जिसमें कोल भरा हुआ था, यानी इसे भेजा गया है किस कॉरिडोर की ओर से, वो है international north south transport corridor, जिसे हम I N S T C भी कहते हैं। यानी पहली बार ऐसा कुछ देखने को मिला है, यानी पहली बार ऐसा कुछ देख सुनने को मिला है, ठीक है, यानी पहली बार हमने देखा कि किसी कंट्री की ओर से दो ट्रेनों को भेजा गया है इंडिया की ओर से, जिसमें क्या था, जिसमें कोल भरा हुआ था, उन्हें भेजा गया था Indian north south transport corridor की ओर से। तो किस कंट्री की ओर से, option number A, that is Russia की ओर से ये चीज भेजा गया है। Clear. So question number 4, that is, uh, recently, uh, which country successfully test fired an air surface anti radar radish anti radiation missile Rudram first, ठीक है, यानी किस कंट्री की ओर से सक्सेसफुली टेस्ट किया है किसको, यानी air surface anti radiation missile को, जिसे नाम दिया गया है रुद्राम, ठीक है, यानी किस कंट्री की ओर से इसे सक्सेसफुली टेस्ट किया गया है, तो ये इससे सक्सेसफुली टेस्ट किया गया है इंडिया की ओर से। So option number C is the correct answer for this question. यानी जो ये रुद्राम है, ठीक है, अगर हम इसकी बात करेंगे, जो, अ, रुद्राम है ये इंडिया का पहला इंडिजियस, क्या है ये, India's first indigenous anti, uh, radiation missile, ठीक है, क्या है ये, India's first इंडिजीनियस एंटी रेडिएशन मिसाइल। तो इससे किसकी ओर से डेवलप किया गया है? इसे डेवलप किया गया है डी आर डी ओ की ओर से। आपको बताना है कि what is the full form of DRDO और इसे कब एस्टेब्लिश किया गया था। आपके लिए क्वेश्चन है तो आप इसका आंसर कमेंट सेक्शन में दोगे। क्लियर? तो इसे पर्टिकुलरली बनाया गया था किसके लिए? आई ए एफ के लिए, that is Indian air force के लिए। So option number C is the correct answer for this question. So आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की ओर, that is recently which countries navy has signed a deal with India's Garden Reach ship builders and engineers. ठीक है, तो रिसेंटली किस कंट्री की नेवी ने साइन किया है एक डील किसके साथ? India's garden research, India's garden reach ship builders and engineers. तो ये की है किसने? बांग्लादेश ने। Clear? So option number C is the correct answer for this question. So next question is question number 5, that is uh, Jaiva Gramam campaign, a new initiative to promote organic farming uh, recently launched in which state? तो क्या पूछा गया क्वेश्चन में कि जो जैवा, ठीक है, यानी जैवा गर्मम है, क्या है ये? जैवा गर्मम, ये एक कंपेन है, यानी ये एक कंपेन है, ये एक ऐसा इनिशिएटिव है जिसका मतलब है, यानी जिसका जो मतलब एक ऐसी कंपेन है जिसका जो इनिशिएटिव है कि टू प्रमोट ऑर्गेनिक फार्मिंग, ठीक है, यानी इस कंपेन के थ्रू ये चीज़ प्रमोट किया गया है कि हमें ऑर्गेनिक फार्मिंग को क्या करना है, प्रमोट करना है। तो किस स्टेट की ओर से इस कंपेन को लॉन्च किया गया है, यानी किस स्टेट ने इस कंपेन को लॉन्च किया है? तो इसको लॉन्च करने वाला है वो है केरला, ठीक है, यानी केरला ने इस इनिशिएटिव को या इस कंपेन को लॉन्च किया है जिसमें ये चीज़ इनिशिएटिव रखा गया है कि to promote farm, to promote organic farming. Clear? तो इसकी अगर हम बात करेंगे, ये जो जैवा गर्मम कंपेन है, इसे सपोर्ट किया है वहाँ के लोकल पंचायत ने, ठीक है, और वहाँ का एक क्लब है जिसे कहते हैं लायंस क्लब, लायंस क्लब ने भी इसको बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है। Clear? So option number A is the correct answer for this question. तो आपके लिए ये क्वेश्चन है, इसका आप आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे। Which country recently hosted the global India AI summit 2024? तो किस कंट्री ने रिसेंटली होस्ट किया है ग्लोबल इंडिया एआई समिट 2024? यूक्रेन, इंडिया, बांग्लादेश या फिर चाइना? तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे, मैं देखूंगा कि आपकी जो प्रिपरेशन लेवल है वो कहां तक ठीक है, ठीक है। So question number 7, that is Kalamkari art form recently seen in news. तो देखिए कलम, कलमकारी क्या है? कलमकारी आर्ट फॉर्म। तो रिसेंटली ये हमें न्यूज़ में देखने को मिला है। तो मेनली इसे किस स्टेट में प्रैक्टिस किया जाता है, यानी कहाँ पे इस चीज़ को पाया जाता है? क्या आंध्र प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में, आसाम या फिर नागालैंड? तो इसका जो सही आंसर है ये है आ, क्या आंध्र प्रदेश में ऐसी आर्ट को, ऐसे आर्ट को क्या किया जाता है, प्रैक्टिस किया जाता है। Clear? So option number A is the correct answer for this question. <clears throat> So question number eight that is which ministry has recently launched project Pari public art of India ठीक है? यानी किस मिनिस्ट्री की ओर से लॉन्च किया गया है project Pari public art of India तो ये किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ़ कल्चर की ओर से। Clear so option number B is the correct answer for this question तो recently question number nine recently the government of India has designated which ministry as the nodal ministry for the Haj committee. तो रिसेंटली किस मिनिस्ट्री को डिजिग्नेट किया गया है as a nodal ministry for Haj community ministry of defence ministry of external affairs ministry of home affairs या मिनिस्ट्री ऑफ़ माइनॉरिटी अफेयर्स ठीक है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है option number that is D option number D वो है ministry of minority minority affairs clear तो ये जो मिनिस्ट्री ऑफ़ माइनॉरिटी अफेयर्स है, इन्होंने रिप्लेस किया है मिनिस्टर ऑफ़ एक्सटर्नल अफेयर्स को, ठीक है? So option number D is the correct answer for this question So next question is that uh, recently Indian scientists have developed an open source tool to generate an infrared star, uh, star catalogue for which telescope तो रिसेंटली इंडियन साइंटिस्ट्स की ओर से एक चीज़ को डेवलप किया गया है जिसे कहते हैं ओपन सोर्स टूल ठीक है? यानी ओपन सोर्स टूल तो ये जो ओपन सोर्स टूल है इसे जब डेवलप किया गया है तो इसका जो मकसद है वो ये चीज़ था कि to generate an infrared star catalogue ठीक है? फॉर which telescope किस टेलीस्कोप के लिए बनाया गया था? यानी इसे बनाया गया था थर्टी मीटर टेलीस्कोप के लिए clear so option number D is the correct answer for this question. So next question is uh, which state uh, which state is natural farming model won the 2024 Gulbenkian prize for humanity यानी किस स्टेट की ओर से क्या किया गया है? यानी किस स्टेट ने which state which state is natural farming किस स्टेट की नेचुरल फ़ार्मिंग मॉडल ने जीता है क्या? 2024 Gulbenkian prize for humanity award तो ये किसने जीता है? गुजरात, आंध्र प्रदेश, सिक्किम या फिर केरला, ठीक है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है option number B that is Kerala, ठीक है? सॉरी आंध्र प्रदेश, ठीक है? आंध्र प्रदेश ने ये अवार्ड जीता है, ठीक है? So option number B is the correct answer for this question. So next question question number twelve which ministry is hosting the 2024 World Heritage Young Professional Forum, ठीक है? तो किस मिनिस्ट्री की ओर से क्या किया गया है, होस्ट किया गया है 2020 2024 World Heritage Young Professional Forum? तो किसकी ओर से ये किया गया है, ये किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ़ कल्चर की ओर से। Clear? So option number C is the correct answer for this question. So question number 13 that is which community has been demanding that 49 districts be Be carved out of parts of Rajasthan, Madhya Pradesh, Gujarat and Maharashtra to establish their separate state ठीक है? तो किस कम्युनिटी ने ये चीज़ डिमांड की है कि हम फोर्टी नाइन डिस्ट्रिक्ट कार्व करेंगे, ठीक है? कार्वड करेंगे। कार्वड का मतलब क्या होता है? निकालना, ठीक है? तो कहाँ से? राजस्थान से, मध्य प्रदेश से, गुजरात से, महाराष्ट्र से, ठीक है? To establish है separate state to establish है सेपरेट स्टेट तो किस कम्युनिटी की ओर से ये की गई है? बिहिल कम्युनिटी की से, यानी ये कहते हैं हम बनाएँगे अलग सेपरेट स्टेट जिसको हम कहेंगे बिहिल प्रदेश, ठीक है? क्या कहेंगे हम उसको? बिहिल प्रदेश बनाएँगे हम अलग स्टेट, ये चीज़ भी आप याद रखिए। So option number C is the correct answer for this question. So next question is Manolo Marquez, who has been appointed as the head coach of the Indian men's football team, belongs to which country? तो ऑप्शन हमारे पास है ऑस्ट्रेलिया, स्पेन, फ्रांस और रोमानिया, ठीक है? यानी इंडिया के जो नए फुटबॉलर फुटबॉल टीम के जो नए कोच बने हैं वो किस कंट्री से बिलोंग करते हैं? तो वो करते हैं स्पेन से, ठीक है? यानी option number B is the correct answer for this question, that is Manolo Marquez जो नए अपॉइंटेड हुए हैं head coach Indian men's football team के, वो स्पेन से बिलोंग करते हैं। Clear? So option number B is the correct answer for this question. So next question, uh, question is question number uh, 15. Recently, India Indian Navy signed an MOU with which organization to promote hydrogen e-mobility? तो रिसेंटली इंडियन नेवी ने एक एमओयू साइन किया है किस ऑर्गेनाइजेशन के साथ? तो इस ऑर्गेनाइजेशन का, इस एमओयू का जो मेन मोटिव था वो था कि to promote hydrogen e mobility, यानी किसके साथ वो किया है? इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड के साथ। Option number B is the correct answer for this question. So next question is question number 16, uh, that is Mukhya Mantri uh, Bahan Beti Bahan Beti uh, Maikui Maikui Sawa बल सवा बलम्बन प्रोत्साहन योजना, ठीक है? तो ये जो योजना है recently seen in the news is associated with which state, ठीक है? यानी मुखी मुखिया मंत्री बहन बेटी माइकी स्वावलंबन प्रोत्साहन योजना, तो ये जो किस स्टेट के साथ ये एसोसिएटेड है? ये बहुत ज़्यादा हार्ड है प्रोनाउंस करने का। ये जो नाम है एक्चुअल में हिंदी नेम्स है, ठीक है? ये हिंदी नेम्स होते हैं और हमारे हमने इस चीज़ को कभी पढ़ा नहीं है। अगर हम कश्मीर की बात करेंगे, जितने भी स्टूडेंट्स कश्मीर से है उन्होंने हिंदी को पढ़ा ही नहीं है, लेकिन अब इंट्रोड्यूस किया गया है ऐसे सब्जेक्ट्स को जो नए नए बच्चे हैं, ठीक है, वो अब इस चीज़ को पढ़ रहे हैं, तो उनके लिए ये आसान होगा। हमारे लिए ये आसान नहीं है क्योंकि ये जो हिंदी भाषा है ये काफ़ी ज़्यादा सख्त है। क्लियर? तो ये कहाँ पे की गई है? आ, हमारे पास जो ऑप्शन है वो है हरियाणा, झारखंड, राजस्थान या फिर गुजरात, ठीक है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है option number C, that is option number B, that is Jharkhand. यानी ये जो योजना है इसे कहाँ पे लॉन्च किया गया है? इसे लॉन्च किया गया है झारखंड में। तो इस तो इस योजना में क्या किया जाएगा? इस योजना में मतलब विलेज लेवल कैंपस को एस्टेब्लिश किया जाएगा आ, किया जाएगा, ठीक है, यानी जिसमें जो वहाँ के वोमेन्स हैं उनको एनरोल किया जाएगा। तो जितने जिन वोमेन्स को एज होगी ट्वेंटी वन से लेके फोर्टीन ईयर्स तक, तो उनको क्या किया जाएगा, उनको one thousand per month provide किया जाएगा। क्लियर? तो इसे कब लॉन्च किया गया है? इसे लॉन्च किया गया है ट्वेंटी एट्थ जून को। किसकी ओर से? यानी जो झारखंड के सीएम है उनकी ओर से। तो एक ही मकसद है टू एम्पावर द वुमेन, ठीक है। So question number 70 that is recently which state has launched the Ped Lagao Ped Bachao Jan Abhiyan 2024 campaign? तो किसकी ओर से? उत्तर प्रदेश की ओर से, राजस्थान की ओर से, झारखंड या फिर गुजरात। तो इसका जो सही आंसर है वो है option number A that is UP, यानी यूपी में ये आ, क्या इस कंपेन या इस अभियान को चलाया गया है, ठीक है, यानी 2024। इसका जो एम है वो है कि to implant to to implant 3.5 crore plants on the banks of rivers. Specially अगर हम बात करेंगे वो है क्या, स्पेशली गंगा और यमुना, यानी जो इनके बैंक्स है उन पे इतने प्लांट्स लगाने की कोशिश है इनकी, ठीक है। तो option number A is the correct answer for this question. So question number 18 and the last question of this session, that is recently researchers have spotted uh, magneto uh, fossils in which region of India? तो रिसेंटली जो रिसर्चर्स हैं उन्होंने मैग्नेटो फोसिल को देखा है, लेकिन किस रीजन में? तो वो देखा उन्होंने लद्दाख में। Clear? So option number A is the correct answer for this question. So that was all about today's video. Hope you like this video. अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। दुआ में मुझे याद रखिए। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।